हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है बच्चे आप सब लोगों के? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। So first of all many congratulations to all those students who have just clear their class twelfth examinations. Welcome to the professional world. This is your friend C S G D Saluja और आज ये पर्टिकुलर वीडियो उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए है जो ICSI के CS प्रोग्राम में रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं। यस, तो आज इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग पूरा डिटेल में पूरा रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर समझेंगे कि अगर कोई student class twelve pass out करता है या क्लास ट्वेल्थ में अभी उसका रिजल्ट अवेटेड है तो इन that situation किस तरीके से वो अपनी CS की जर्नी को स्टार्ट कर सकता है। तो हम सबसे पहले फर्स्ट लेवल की बात करेंगे और आज इस पर्टिकुलर वीडियो में हम फर्स्ट लेवल की ही बात करेंगे। तो पहला लेवल जो हमारे कंपनी सेक्रेटरीशिप प्रोग्राम का होता है that is CSEET, which is termed as company secretaryship executive entrance test. और CSEET का जो एग्जाम है ये ICSI एक साल में चार बार कंडक्ट करता है। तो आज ये वीडियो बनाने का जो मेन रीजन था वो ये था कि अभी ऑलमोस्ट CBSE के, ISC के और डिफरेंट डिफरेंट रीजनल बोर्ड्स के ऑलरेडी रिजल्ट आउट हो चुके हैं और अभी ICSI के CSEET programme में अगर आप रजिस्टर कराते हैं तो इन that situation fifteen जून तक अगर आप रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो आप CSEET का जुलाई वाला एग्जाम अपीयर कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपने 15 जून तक रजिस्ट्रेशन नहीं कराया, लेट्स से आपने 16 जून को भी रजिस्ट्रेशन कराया, तो आपका सीधे सब CSEET का एग्जाम नवंबर में पड़ेगा। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि सर आप अपना टाइम बिल्कुल वेस्ट ना करिए और आप अभी 15 जून से पहले पहले, it's like अभी आपके पास एक महीने का समय है, आप 15 जून तक अगर ICSI के CSEET programme में रजिस्टर कराते हैं तो आप जुलाई में CSEET का एग्जाम अपीयर कर सकते हैं। बच्चों का कहना है कि सर अभी क्या हम एक डेढ़ महीने में इतना कंटेंट प्रिपेयर कर लेंगे कि हम CSEET का एग्जाम क्लियर कर पाएँ? बिल्कुल कर लेंगे। ऐसा कुछ नहीं है कि आप अभी अपीयर नहीं कर पाएंगे और आपके पास टाइम बहुत कम है, आप आराम से इस कंटेंट को प्रिपेयर कर सकते हैं। तो आज इस पर्टिकुलर वीडियो में सबसे पहले हम समझेंगे कि हम CSEET का रजिस्ट्रेशन कैसे कराते हैं, उसका क्या कंटेंट है, किस तरीके से हमको फीस के रिगार्डिंग क्या डिटेल्स हैं, वो सारी बातें हम लोग डिस्कस करेंगे। तो अभी सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो आप जैसे किसी भी वेब ब्राउजर पे जाएंगे तो कोई भी वेब ब्राउजर अगर आप ओपन करते हैं तो आप वेब ब्राउजर जब ओपन करेंगे तो सर आपको नॉर्मल सिर्फ गूगल पे सर्च करना है, नॉर्मल वेबसाइट सर्च करनी है I C S I dot E D U. ये ICSI की ऑफिशियल वेबसाइट है, इसके अलावा और किसी वेबसाइट पे रजिस्ट्रेशन नहीं होता। I C S I dot E D U पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक होम पेज खुलेगा। इस होम पेज पे देखिए आपको एक टैब दिख रहा होगा स्टूडेंट का। स्टूडेंट के इस होम पेज पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा register for C S E E T। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक पेज ओपन होएगा। इस पेज में आपके पास C S E E T, that is C S executive entrance test के रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। अगर मैं थोड़ा सा जूम करके दिखाऊं आपको तो आपको यहाँ पे इस पर्टिकुलर पेज पे ये बताया गया है कि किस तरीके से आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है जिसके बेसिस पे आप अपना CSEET का रजिस्ट्रेशन करा सकते हो।
तो अगर हम लोग बोलें कि कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे चाहिए आपको, तो हम लोग ऐसे बोलते हैं कि सर यहाँ पे आपको देखिए, एक तो आपकी आपकी फोटोग्राफ चाहिए, एक आपका सिग्नेचर चाहिए, और ये जो फोटो सिग्नेचर है ये आप मोबाइल में फोटो क्लिक करके रखिए, जेपीजी फॉर्मेट या पीडीएफ फॉर्मेट में अटैच हो जाएगी। ज़्यादा बेहतर है कि आप जेपीजी फॉर्मेट में ही अटैच करें। एक आपकी फोटोग्राफ, एक आपका सिग्नेचर। तो नॉर्मल पेज पे एक प्लेन पेपर पे अपना सिग्नेचर करिए, उसको क्रॉप करिए और यहाँ पे सिग्नेचर अपलोड करेंगे आप। देन आपका एक date of date of birth certificate चाहिए। डीओबी सर्टिफिकेट के लिए आपकी टेंथ प्लस टेंथ की जो मार्कशीट है वो सफिशिएंट है, वो एक वैलिड आइडेंटिटी प्रूफ है, वो एक वैलिड डेट ऑफ बर्थ के लिए प्रूफ है। देन उसके बाद अगर आप अभी <clears throat> ट्वेल्थ पास कर चुके हैं, जो मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट कर चुके होंगे, तो आपकी मार्कशीट या आपका पास सर्टिफिकेट अटैच करिए, जो एक प्रूफ होगा कि आपने क्लास ट्वेल्थ पास कर ली है। लेकिन अगर मान लीजिए किसी रीजन के बोर्ड का अभी रिजल्ट नहीं आया लेट से, तो इन दैट सिचुएशन आप अपना एडमिट कार्ड अटैच कर सकते हैं। तो आपको एडमिट कार्ड वाला कॉलम तभी टिक करना है जब आप एडमिट कार्ड अटैच करना चाहते हैं। तो अगर आपके पास टेन प्लस टू की मार्कशीट है या आपके पास रिजल्ट है तो इन दैट सिचुएशन आप उसी को अटैच करिए और एडमिट कार्ड को यहाँ पे डालने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर आप सर कोई स्पेशल लाइक शेड्यूल्ड कास्ट या शेड्यूल्ड ट्राइब कैटेगरी को बिलोंग करते हैं या आप फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं, तो ICSI आपको कुछ फीस में रिलैक्सेशन देता है। उस सिचुएशन में आपको यहाँ पे कोई कैटेगरी सर्टिफिकेट अटैच करना होगा। लेकिन अगर आप जनरल कैटेगरी में हैं या आप ओबीसी कैटेगरी में हैं तो आपको कोई रिलैक्सेशन नहीं मिलती, तो इन दैट सिचुएशन आपको ये अनटिक ही रखना है। देन आपको एक आइडेंटिटी प्रूफ लगाना है अपना। आप अपना आधार कार्ड लगा सकते हैं, आप अपना पासपोर्ट लगा सकते हैं, आप अपना पैन कार्ड लगा सकते हैं, वोटर आईडी प्रूफ लगा सकते हैं। जो आपके पास ऑप्शन अवेलेबल हो इस पर टिक करके आप वो पर्टिकुलर आईडी डॉक्यूमेंट यूज कर सकते हैं। ये ध्यान रखिएगा सर, जो भी आप यहाँ पे स्कैन डॉक्यूमेंट्स लगाएंगे वो सर या तो पीडीएफ फॉर्मेट में हो या जेपीजी में हो या जेपीईजी में हो या पीएनजी फॉर्मेट में हो, इन्हीं फॉर्मेट्स में ये एक्सेप्टेबल होगा। जो टोटल डॉक्यूमेंट्स आप अटैच करोगे इसका टोटल साइज दो एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आपकी जो फोटोग्राफ का साइज है वो ट्वेंटी के बी से फिफ्टी के बी के बीच में होना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा हुआ तो आपकी फोटो एक्सेप्ट नहीं होगी। सिग्नेचर आपका टेन के बी से ट्वेंटी के बी के बीच में ही होना चाहिए। अगर वो इस साइज के बीच में नहीं, रेंज में नहीं आया तो वो सिग्नेचर भी आपका एक्सेप्ट नहीं होगा और आपका अधूरा रजिस्ट्रेशन होगा। जब आपके पास ये सारी डॉक्यूमेंट, सारी डिटेल्स इकट्ठी हो जाएं तब आप प्रोसीड करेंगे for C S double E T registration. यहाँ आपकी बेसिक, ये देखिए आपके सामने लिखा है न्यू रजिस्ट्रेशन, ये न्यू रजिस्ट्रेशन पे आप क्लिक करेंगे और आपके सामने ये बेसिक बेसिक डिटेल्स हैं। आपकी पर्सनल डिटेल्स यहाँ पे पूछी जाएंगी, आपकी क्वालिफिकेशन पूछी जाएगी। क्वालिफिकेशन में आपको कुछ नहीं करना, बस tenth plus tenth plus two pass आप यहाँ पे कर्व करेंगे और यहाँ पे आपकी क्वालिफिकेशन आ जाएगी। इसके बाद आपका आधार कार्ड नंबर, ये ध्यान रखिएगा जिस जिस डिटेल में आखिरी में एस्ट्रिक मार्क बना हुआ है, स्टार बना हुआ है रेड कलर से, ये डिटेल आपके लिए मैंडेटरी है फिलअप करना। इसको फिलअप किए बिना आप आगे फर्दर प्रोसीड नहीं कर पाओगे। ये सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे डालने के बाद नीचे प्रोसीड करना है सर। जब आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके पास सेकंड कॉलम खुलेगा, दैट इज फीस डिटेल।
फीस डिटेल वाले कॉलम में आपको फी पे करनी है। पहले सर ICSI की फीस हज़ार रुपये हुआ करती थी, बट अभी ICSI की फीस दो हज़ार रुपये हो गई है। अभी ICSI ने फीस को बढ़ा दिया है। CSEET की फीस आज प्रेजेंट टाइम पे दो हज़ार रुपये है और ये भी 15 दिसंबर 2023 से ही ICSI ने ये डिसीजन लिया है। अभी आज प्रेजेंट टाइम पे आप जो टू थाउजेंड रुपीज़ की फीस डिपॉजिट करते हो, उस टू थाउजेंड की फीस में आपका CSEET का रजिस्ट्रेशन हो जाता है। साथ ही साथ आपको <clears throat> CSEET के रिगार्डिंग गाइडेंस बुक्स मिलती हैं, जिसके दो पार्ट हैं, पार्ट वन एंड पार्ट टू, वो भी आपको फिजिकल फॉर्मेट में दी जाती हैं। तो ये आपके सामने रजिस्ट्रेशन फी का स्ट्रक्चर है। तो अभी आप समझ लीजिए ऐसे कि आपको दो हज़ार रुपये फीस डिपॉजिट करनी है। बिल्कुल ठीक बात है सर। जब आप ICSI का रजिस्ट्रेशन कराते हो और ICSI के रजिस्ट्रेशन के बाद जब आप फीस की पेमेंट कर दोगे, आप debit card, credit card, UPI किसी से भी फीस पे कर सकते हैं। फीस की जब पेमेंट करेंगे तो उसमें एक चालान जनरेट होगा, उस चालान को आप जरूर सेव कर लीजिएगा। या हम ऐसे बोले, जब आप फीस पे करोगे, जब आप फीस पे करने के लिए आगे फर्दर प्रोसीड करोगे तो आपकी रिसीट नंबर एक जरूर आएगी, उसको जरूर नोट कर लीजिएगा, क्योंकि जो आपका चालान बन के आएगा उसमें ICSI आपको एक यूनिक नंबर देगा and that unique number will be your CSEET registration number. उसको जरूर से सेव कर लीजिएगा, वो आपके लिए एक प्रूफ है कि आपने ICSI में CSEET का रजिस्ट्रेशन करा लिया। ये पूरा रजिस्ट्रेशन ध्यान रखिए, अगर आप जून अटेम्प्ट के लिए अपीयर होना, सॉरी जुलाई अटेम्प्ट के लिए अपीयर होना चाहते हैं तो fifteenth June is your last date. Fifteenth June तक आप रजिस्ट्रेशन अगर कराएंगे तो आप जुलाई वाला एग्जाम अपीयर कर पाएंगे। अगर आप नवंबर में अटेम्प्ट देना चाहते हैं तो आप अपना रजिस्ट्रेशन फिफ्टींथ ऑफ जून के बाद कराइएगा। बट हम सब लोगों का पर्सनल सजेशन होगा कि आप जून तक ही रजिस्ट्रेशन करा लीजिए, फिफ्टीन जून तक, सो that आप जुलाई के एग्जाम में अपीयर हो पाएं, क्योंकि वो अपीयर होना शायद बहुत ज़रूरी है। आप अपना टाइम बिल्कुल भी किल ना करिए और टाइम रहते ही आप अपना रजिस्ट्रेशन करा लीजिए। अच्छा, दूसरी चीज़ सर, आज प्रेजेंट टाइम पे ICSI कुछ रिलैक्सेशन देता है। जैसे अगर मैं बात करूं, अगर आप S C S T category को बिलोंग करते हैं तो आपको 50% फी वेवर मिलता है। अगर आप फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं तो भी 50% का फी वेवर है। अगर आप नॉर्थ ईस्ट स्टेट को बिलोंग करते हैं, जम्मू एंड कश्मीर को बिलोंग करते हैं, तो भी आपको रिलैक्सेशन मिलती हैं। जैसे अगर आप जम्मू एंड कश्मीर एरिया को बिलोंग करते हैं तो 100% का रिलैक्सेशन है। अगर आप लद्दाख को बिलोंग करते हैं तो भी 100% का फी रिलैक्सेशन है। तो यहाँ पे ICSI आपको बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं मदद कर रहा है फी रिलैक्सेशन के तौर पे। अब यहाँ पे सर जब ये सारी इन्फॉर्मेशन आप फिलअप कर लेंगे तो आपके ICSI का रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। और इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप यहीं पे नॉर्मल ही सर्च करिएगा सर ICSI academic corner. जब आप ये सर्च करते हैं ICSI का एकेडमिक कॉर्नर तो आपके सामने ये गूगल पे पेज खुलता है और इसके पहले ही टैब पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पेज खुलेगा सर।
इस पेज में नीचे देखें, आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपके सामने सी एस डबल ई टी लिखा है। सी एस डबल ई टी पे आप जैसे ही अपना कर्सर लेके जाएंगे आपको मोर इन्फो का एक टैब दिखेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं सर, तो यहाँ पे आईसीएसआई के रिगार्डिंग पूरी अपडेटेड इंफॉर्मेशन आपको मिलती है। फ्यूचर में कभी भी आईसीएसआई आपको कोई भी नोटिफिकेशन इशू करेगा, लाइक आपका एग्जाम किस दिन पे है, आपके मॉक टेस्ट पेपर किस दिन है, आपका रिजल्ट किस दिन आउट होएगा, आपका एडमिट कार्ड आया कि नहीं आया, ये सारी डिटेल आपको यहीं पे मिलेंगी। इसी में अगर मैं बोलूं तो बहुत ध्यान से देखिएगा, इसी में अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आपके सामने लिखा हुआ है रेफरेंस रीडिंग मटेरियल। जब आप इस पर क्लिक करेंगे सर तो आपके पास ये आईसीएसआई के दो रेफरेंस रीडिंग मटेरियल आएंगे। ये आईसीएसआई के द्वारा स्टडी मैट है जो आपके सिलेबस का पार्ट है। ये सिलेबस आपके आईसीएसआई के C S E E T exam के लिए बहुत रेलेवेंट है। जैसे ही आप देखिए यहाँ पे जाएंगे, मोर इन्फो पे जाएंगे तो एक पीडीएफ आपके सामने खुलेगी। ये पीडीएफ डाउनलोड हो सकती है, आप इसका प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। ये आपका बेसिक कंटेंट है जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेवेंट है। बिल्कुल ठीक बात है। तो ये आप, आप समझ लीजिए, अगर मैं अभी आपको मोटे मोटे तौर पे बोलूँ तो एक तो आपको आईसीएसआई का रजिस्ट्रेशन करना आ गया, आपको फीस का बारे में पता चल गया, आपको लास्ट डेट के बारे में पता चल गया। अगर आपको लास्ट डेट के बारे में नहीं पता तो मैं फिर से आपको एक बार लिख के दिखा देता हूँ। क्या बोला मैंने कि सर आपकी जो लास्ट डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन है वो है फिफ्टींथ ऑफ जून। कौन से एग्जाम के लिए अपीयर होने के लिए? अगर आप जुलाई एग्जाम में अपीयर होना चाहते हैं तो ठीक है। लेकिन अगर आप सिक्सटींथ जून ऑनवर्ड्स कोई भी रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो इन दैट सिचुएशन आप बाय डिफॉल्ट नवंबर का एग्जाम दे पाएंगे, फिर आप जुलाई का एग्जाम नहीं दे सकते। तो सीधे आपको नवंबर का एग्जाम देना होगा। तो इस बात पे फोकस करिएगा, ठीक है। चलिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। अभी आप मान के चलिए कि आपकी C S double E T की जो फीस है वो आप मान के चलिए कि आपकी दो हज़ार रुपये फीस है जो आपको आईसीएसआई को पे करनी है, जिसके रिगार्डिंग आपको चालान इशू होगा। वो चालान आप जरूर सेव करके रखिएगा क्योंकि उसी में आपका एक यूनिक नंबर होगा and that will be your ICSI का C S double E T registration number. इस चीज़ पे आप बहुत फोकस करिएगा। एक चीज़ मैं आपको और बता देता हूँ सर कि जब आप, अ, आईसीएसआई की वेबसाइट खोलते हैं सर तो आप नॉर्मल सर्च करिए like ICSI what's new, आप ये सर्च करिए आईसीएसआई व्हाट्स न्यू, तो आपके सामने देखिए पहला टैब खुलता है। जब आप इस पे जाते हैं तो आप कोई भी आईसीएसआई जब भी कोई भी नोटिफिकेशन निकालता है तो वो यहाँ पे जरूर आ जाती है। जैसे देखिए आपके सामने लिखा है declaration of result of C S double E T May 2024 session, जिसका एग्जाम फोर्थ मई को हुआ था, तो इसका रिजल्ट सिक्सटीन्थ मई को आने वाला है। तो यहीं पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है कि कब उसकी रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट है। तो देखिए आपके सामने लिखा हुआ है लाइक, uh, C S double E T का रजिस्ट्रेशन कराने के लिए जो लास्ट डेट है ये देखिए वो फिफ्टींथ ऑफ जून है। तो फीस देखिए क्या लिखी, टू थाउजेंड रुपीज, और लास्ट डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन क्या लिखा है, फिफ्टीन जून 2024। आपका एग्जाम किस दिन होगा, सिक्स्थ ऑफ जुलाई 2024 को। और आपका जो एग्जाम है समझ लीजिए वो होने वाला है कैसे, ऑनलाइन मोड में, वेब बेस्ड ऑनलाइन मोड में होने वाला है। आपका कोई फिजिकल सेंटर पे एग्जाम नहीं होगा, घर बैठे आप लैपटॉप या अपने कंप्यूटर डेस्कटॉप पे ये एग्जाम दे सकते हो। तो I think this was whole about your CSEET registration procedure. अगर आपको इसमें कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ आप इस पर्टिकुलर वीडियो के कमेंट में जरूर हमसे पूछ सकते हैं, अगर आपको किसी भी तरीके का कोई डाउट नजर आता है तो। एक चीज़ मैं आपको और दिखा देता हूँ, ये आपके देखिए आपके CSEET के रजिस्ट्रेशन का पूरा प्रोसीजर आपके सामने दिया हुआ है। आपके सामने ऐसे ऐसे स्टेप नंबर वन में आप रजिस्ट्रेशन करने जाएंगे, मैंने आपको ये सारी बातें बता दी हैं। लेकिन जब आप जाएंगे आगे बढ़ेंगे तो देखिए आपके सामने ना फीस पेमेंट करने के बाद ये डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे आप, ये आपके सारे डॉक्यूमेंट अपलोड होंगे। यहाँ पे आपकी फोटो, सिग्नेचर, आपका टेंथ का पास सर्टिफिकेट, आपकी ट्वेल्थ की मार्कशीट, आपका आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट, जब आप ये अटैच करके आगे बढ़ेंगे तो आपको फीस पेमेंट करने का ऑप्शन आएगा। जब आप फीस पे करेंगे तो फीस पे करने के बाद देखिए आपके पास एक ये ग्रीन कलर में ऐसा पेज खुलेगा। ये आपकी जो ट्रांजैक्शन आईडी नंबर है इसकी फोटो खींच लीजिएगा। इसकी फोटो खींचने के बाद जब आप फीस पे कर दोगे तो आपको एक चलान जनरेट होगा और वो चलान जो है वही आपके यूनिक आईडी का आपके रजिस्ट्रेशन नंबर के रिगार्डिंग, डॉक्यूमेंट क्रिएट करेगा और वहीं से आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा। तो that is all about this registration. उम्मीद करता हूँ आपको CSEET का रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर में कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ इट्स अ रिक्वेस्ट, हमारी नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं आप उसमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम नजर आती है तो आप इसी वीडियो पे कमेंट करिए, आपको वो प्रॉब्लम सॉल्व करवा दी जाएगी। ठीक है, चलिए तो that is all for this particular video. उम्मीद करता हूँ आपकी सारी क्वेरीज रिजॉल्व हुई होंगी। आगे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, stay tuned, bye bye.